अनियंत्रित कार चालक ने बकसर मंडल थाना के समिप दातुन बेच रहे एक व्यक्ति को ठोकर मार दी उसके बाद एक बाइक में भी जबर्दस्ते तक कर मार दी बताया जा रहा है कि कार को एक नवालिक चालक चला रहा था जिसे आनन पानन में घायल तिरू खरवार को सदस् सबसे पहले अनियंत्रित वहां ने सडक पर बैठे दातुन बेच रहे एक व्यक्ति को ठोकर मार दी उसके बाद उसने एक बाइक को भी जबर्दस्त तक कर मार कर बाइक को हवा में उड़ा दिया सूत्रों से प्राप्ट जानकारी का अनुसार एक कार चालक कार लेकर रामरेखा घाट के तरब जा रहा था अचानक से उसका संतुलन बिगड़ा और उसने सडक पर दातुन बेच रहे तिरू खरवार नामक वेक्ति को जखमी कर दिया बताया जा रहा है कि कार को एक नवालिक चालक चला रहा था वहीं उसके पिता कार में बैठा था जिसने आनन फानन में घायल तीरू खरवार को सदरस्पताल में भरती कराया मामले में थाना देक्ष ने बताया कि आर को जब्त कर लिया गया है वहीं मामले में अभी तक घायल के तरफ से कोई लिखित आवेधन प्राप्त नहीं हुआ है उन्होंने बताया कि गायल व्यक्ति को मामूली चोटे लगी है जिसका इलाज सदर स्पताल में कराया जा रहा है बताते चले कि अभी कुछ दिन पुर्व ऐसे ही नो सिखिया चाल की चपेट में आकर एक किसोर की दर्दनाक मौत हो गई थी नगर्थाना छेत्र में हो रही इस तरह की घटनाओं से प्रसासिनिक ब्रवस्था पर सवाल खड़े कर रहे दिये हैं गारी तेज रहे कौन गारी रहे का नाम आपके दिल्खरवार पत्ली एकाना ने परेमा देगी आइन का चाना पहा तिरुप खरवाइब बोले नियुक्त